Welcome to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है A Song for Saint Cecilia's Day by John Dryden. John Dryden ने सेंट सिसिलिया के डे को सेलिब्रेट करने के लिए एक सॉन्ग और या फिर हम इसको एक पोइम कह सकते हैं वो लिखा है। हर 22 नवंबर को सेंट सिसिलिया डे के जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है because ये म्यूज़िक के लिए जो है वो बहुत फेमस थी एंड इनके म्यूज़िक को जो है वो हारमोनियस म्यूज़िक जो है वो कंसीडर किया जाता था। सो, हम इस सॉन्ग की लाइन बाय लाइन explanation को देखेंगे एंड इस पोएम के मेजर थीम्स को भी डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो इस वर्क का इंट्रोडक्शन डिस्कस कर लेते हैं कि कब पब्लिश हुआ एंड इसको जो है वो क्यों पब्लिश किया गया था। A Song for Saint Cecilia's Day 1687 में English poet laureate John Dryden ने जो है वो पब्लिश करवाया था। इनकी टू और उस टाइम पे आई थी जिसमें से फर्स्ट और थी A Song for Saint Cecilia's Day and इसको जो है वो एक डे था स्पेशल, उसके लिए जो है वो लिखा गया था। 22 नवंबर 1683 में या फिर 1703 तक जो है ना एक स्पेशल डे सेलिब्रेट किया जाता था म्यूज़िक के हवाले से लंदन में। वो था सेंट सिसिलियाज सिसिलियाज डे, जिसको जो है वो एज एन एनुअल फेस्टिवल के तौर पर जो है वो सेलिब्रेट किया जाता था लंदन में। सॉन्ग के टाइटल को देखते हैं तो हमारे माइंड में एक क्वेश्चन आता है कि एक्चुअली में सेंट सिसिलिया थी कौन। तो ये एक्चुअली में ये एक रोमन वर्जिन मार्टर थी जिनको जो है वो वर्शिप किया जाता था डिफरेंट रिलीजन्स में, कैथलिक में, ऑर्थोडॉक्स में, एंग्लिकन में या फिर लूथरन चर्चेज में या स्वीडन चर्च में। तो इन डिफरेंट रिलीजन्स में जो है डिफरेंट चर्चेज में इनकी वर्शिप की जाती थी। इनको जो है वो बहुत जो है वो प्योर एंड इनको जो है वो किसी भी सिन से जो है ना वो पाक समझा जाता था, या फिर हम ये कह सकते हैं इनको जो है वो सेनिटी के हवाले से ये बहुत फेमस थी। इनका म्यूज़िक जो है वो हारमोनियस माना जाता था एंड म्यूज़िक के लिए जो है ये बहुत फेमस हुआ करती थी उस टाइम पे। John Dryden को डिस्कस करते हैं। इनकी बर्थ हुई थी 1631 में एंड इनकी डेथ हुई थी 1700 में। इंग्लिश पोइट थे, लिटरेरी क्रिटिक थे, ट्रांसलेटर थे, प्ले राइट थे एंड 1668 में इंग्लैंड के फर्स्ट पोइट लॉरिएट अपॉइंटेड हुए थे। पोएम की line by line explanation start करते हैं। सेवन स्टैंजाज की एक ये लेंथी पोएम है एंड इस सेवन स्टैंजाज के बाद इस पोएम में एक ग्रैंड कोरस भी जो है वो रखा गया है। सो 53 लाइंस इस पोएम की बनती हैं एंड 23 लाइंस को जो है वो आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। रेड लाइंस जो हैं वो पोएम की लाइंस हैं एंड जो ब्लैक वंस हैं वो इस रेड लाइंस की explanation है। पोएम की फर्स्ट लाइन है from harmony from heavenly harmony, कि पोएम जो है वो सबसे पहले स्टार्ट होती है हारमोनी से। हारमोनी हम कह सकते हैं पीस को, यूनिटी को।
पोएम में सबसे पहले जो है वो हारमोनी की जो है वो इम्पोर्टेंस बताई जाती है कि हमारी जो यूनिवर्स है या फिर जो यूनिवर्स में जितनी भी चीज़ें हैं, म्यूज़िक हो गया, इन सब में जो है वो हारमोनी प्रेजेंट है। नेक्स्ट लाइन है दिस यूनिवर्सल फ्रेम बिगन, कि जो ये यूनिवर्स है या फिर जो वर्ल्ड है इसका सर्कल जो है वो स्टार्ट ही हारमोनी से होता है कि जब यूनिवर्स बनती है उसके बाद जो है वो हारमोनी का एक ऑर्डर आता है, उसकी वजह से जो है ना ये यूनिवर्स चलना स्टार्ट होती है। देन जो है वो मैन को क्रिएट किया जाता है। तो फर्स्ट थिंग जो है वो म्यूज़िक है एंड हारमोनी है। पोएम की नेक्स्ट लाइन में बताया जाता है कि यूनिवर्स की स्टेट कैसी थी हारमोनी के ऑर्डर से पहले। So when nature underneath a heap, कि जो क्रिएशन से पहले जो है ना वो नेचर जो है वो एक काउस की स्टेट में थी। ऑफ जेयरिंग एटम्स ले, कि एटम्स जो थे वो डिस्कॉर्डेड थे, उनके अंदर कोई हारमोनी नहीं थी, यूनिटी नहीं थी, वो कोई ऐसा बेनिफिशियल जो वर्क है वो नहीं कर रहे थे। And could not heave her head, और नेचर जो है वो ना राइज कर पा रही थी ना ही जो है वो मूव कर पा रही थी, क्योंकि कोई ऑर्डर नहीं था, यूनिवर्स जो है वो एक डिसऑर्डर वे में पड़ी हुई थी। देन क्या होता है, the tuneful voice was heard from high, कि एक डिवाइन वॉइस आती है, एक हारमोनियस वॉइस आती है, एक म्यूजिकल वॉइस आती है रूफ से, स्काई से, जिसके बाद जो है वो एटम्स को ऑर्डर दिए जाते हैं कि अपने अपने स्टेशंस पर चले जाओ। अराइज ये मोर देन डेड, तो वो वॉइस कमांड करती है एटम्स को कि अब लाइफ में वापस आ जाओ, कि तुम लोग जो है वो अपनी डेड कंडीशन में थी, कोई मूवमेंट जो है वो नहीं हो रही थी, हर चीज़ जो है वो स्टेटिक थी, लेकिन अब जो है वो उनको ऑर्डर्स मिल चुके हैं, वो हारमोनियस सॉन्ग आ चुका है, वो म्यूज़िक जो है ना वो अपना ऑर्डर देता है कि हर चीज़ जो है वो अब लाइफ की तरफ दोबारा आ जाए। Then cold and hot and moist and dry, तो इसके बाद जो है वो हर चीज़ अपनी प्रॉपर शेप में आ जाती है, जैसे कि कोल्ड वेदर हो गया, हॉट वेदर हो गया, मस्ट एंड ड्राई, मीन्स कि हर चीज़ जो है वो अपने सर्कल में, अपने स्टेशन पर जो है वो पहुंच जाती है ऑर्डर्स के बाद। पोएम की नेक्स्ट लाइन्स है in order to their stations leap, कि जितने भी एलिमेंट्स थे वो एटम्स थे वो अपने अपने स्टेशंस पर चले गए, जो उनके ऑर्डर्स मिले थे कि ये आपकी प्रॉपर प्लेस है और यहाँ पर जो है वो आपको अपना वर्क करना है। एंड म्यूज़िक्स पावर्स ओबे, और जो म्यूज़िक की पावर थी वो यहाँ से हमें ओबे होती हुई नज़र आती है कि म्यूज़िक की हारमोनी की कितनी पावर है कि उसने ऑर्डर्स दिए एंड एटम्स जो हैं वो अपनी अपनी प्लेसेस पर जो हैं वो चले गए। From harmony, from heavenly harmony, कि हारमोनी जो है वो सोर्स ऑफ क्रिएशन है। हारमोनी जिसको हम पीस कहते हैं, यूनिटी कहते हैं, उसकी वजह से जो है वो हर चीज़ जो है वो चलना स्टार्ट हो जाती है, हर चीज़ में जो है वो स्ट्रेंथ आ जाती है, पावर आ जाती है।
दिस यूनिवर्सल फ्रेम बिगन, कि इस यूनिवर्स की जो क्रिएशन थी, इस यूनिवर्स का जो सिस्टम है वो हारमोनी से स्टार्ट होता है। फ्रॉम हारमोनी टू हारमोनी, कि जो हारमोनी है वो बेसिक प्रिंसिपल है इस यूनिवर्स की क्रिएशन का। Through all the compass of the notes it ran, कि हारमोनी के अंदर जितना भी म्यूज़िक है, चाहे उसके लोएस्ट नोट्स हैं या फिर उसके जो हाईएस्ट नोट्स हैं, उन सब की जो की है वो हारमोनी है। या फिर जो म्यूज़िक के अंदर जितने भी नोट्स होते हैं उन सब की जो की है वो हारमोनी है। The diapason closing full in man, कि जो यूनिवर्स की हारमोनी है, यूनिवर्स का जो म्यूज़िक है वो हमें रिफ्लेक्ट होता हुआ नज़र आता है ह्यूमन म्यूज़िक में, कि जो ह्यूमन जो म्यूज़िक बनाते हैं उसमें भी हमें कभी-कभी वो पीस मिल रहा होता है, वो वाइब आ रही होती है कि जैसे इसको नेचर ने क्रिएट किया है। What passion can not music raise and quell, कि म्यूज़िक जो है वो कौन सा पैशन जो है वो उसको इवोक नहीं कर सकता है। मीन्स कि म्यूज़िक के अंदर हर तरह के इमोशन को इवोक करने की, अवेक करने की जो है वो पावर है, कि वो चाहे तो आपके अंदर सैड इमोशंस ले आए, चाहे तो आपके अंदर हैप्पी जो इमोशंस हैं वो ले आए। इसको हम अपनी रियल लाइफ से रिलेट कर सकते हैं कि जब हम अपने हैप्पी मूड में होते हैं तो हम हैप्पी म्यूज़िक सुनते हैं, जब हम सैड होते हैं तो हम सैड म्यूज़िक को सुनते हैं। तो म्यूज़िक के अंदर पावर है कि वो हमारी जो मेंटल स्टेबिलिटी है वो उसको कंट्रोल कर सकता है। नेक्स्ट लाइंस हैं when Jubal struck the chorded shell, यहाँ पर बिब्लिकल फिगर जुबल को जो है वो मेंशन किया गया है जो कि इन्वेंटर ऑफ म्यूज़िक है। वो जब अपने शेल में से म्यूज़िक को प्ले करता है तो उसके आसपास सराउंडिंग में जितने भी लोग हैं वो उसकी क्रिएटिविटी को सुनते हैं एंड अप्रिशिएट करते हैं। His listening brethren stood around, कि जुबल का जो ब्रदर है वो भी उसके पास होता है और वो सुनता है इसके म्यूज़िक को। And wondering on their faces fell, और वो जितने भी सराउंडिंग में लोग हैं वो अमेज्ड होते हैं इस और वर्शिपफुल फील करते हैं उस म्यूज़िक को सुनकर। To worship that celestial sound, कि ये साउंड कितना ब्यूटीफुल है, ये साउंड कितना हारमोनियस है कि ईयर्स को जो है वो पीसफुल जो है वो फील होता है उस म्यूज़िक को सुनकर। Less than a god they thought there could not dwell, कि उनका बिलीव था कि सिर्फ डिवाइन पावर ही इसको जो है वो क्रिएट कर सकती है, ऐसा म्यूज़िक जो जुबल ने जो है वो क्रिएट कर दिया है, या फिर सिर्फ गॉड के पास इतना पावर है कि वो इस तरह का हारमोनियस म्यूज़िक जो है वो क्रिएट कर सकती है। Within the hollow, within the hollow of that shell, कि जुबल ने वो जो शेल प्रोड्यूस किया है, सॉन्ग प्रोड्यूस किया है, वो डिवाइन फील होता है। That spoke so sweetly and so well, कि उसकी जो लाइंस हैं वो बहुत ब्यूटीफुल लगती हैं एंड कैप्टिवेटिंग लगती हैं उसके सुनने वालों को। आज के लेक्चर में बस इतना ही। आई होप कि यहाँ तक की जो वीडियो है वो आपको समझ आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.